हेलो स्टूडेंट्स, आज हम Exercise 3.2 का नेक्स्ट क्वेश्चन करेंगे। पहले फाइव क्वेश्चन हमने कर लिए थे, अब सिक्स क्वेश्चन से स्टार्ट करते हैं। हमने वैल्यू फाइंड आउट करनी है साइन ऑफ 765, लेकिन हमने टेंथ तक वैल्यू सीखी थी सिर्फ 90 डिग्री तक, ठीक है। और हमने अब वैल्यू फाइंड आउट करनी है 360 से ज़्यादा। हमने 360 तक भी देख ली थी, अब 360 से भी ज़्यादा, मतलब 360 से भी कुछ ज़्यादा वैल्यू आ गई। जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए 360 से ज़्यादा आ जाए, ठीक है, तो हमने क्या करना है, इसके दो तरीके हैं। हम एक पहले करते हैं, पूरा हमारा जो फर्स्ट क्वाड्रेंट है वो 0 से 90 तक है, सेकंड 90 से 180 तक है, फिर 180 से 270 तक, फिर 270 से 360 तक। मतलब यहाँ क्या हो जाएगा हमारे पास 2 पाई। अगर फिर सर्कल मुड़ के आ गया 4 पाई, यानी हमने क्या करना है, जो भी वैल्यू होगी उसे हमने 360 से डिवाइड कर देना, ठीक है। जो भी वैल्यू होगी हमने उसे 360 से डिवाइड करना है। 360 टू द 720, तो 5 4। तो अब हमारे पास क्या आ गया, हम 765 को क्या लिख सकते हैं, 360 इंटू टू प्लस फोर्टी फाइव। अब देखो 360 इंटू टू प्लस फोर्टी फाइव कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा, यहाँ तक तो क्या हो गया 360, फिर एक सर्कल घुमा 720, अब 45 डिग्री है, तो ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में। हमें फर्स्ट क्वाड्रेंट में पता है ऑल पॉजिटिव, तो साइन भी हमारे पास क्या होगा, पॉजिटिव ही होगा। तो 360 प्लस टू, यानी ये हमारे पास कौन से क्वाड्रेंट में, फर्स्ट में, और 360 पे कोई एंगल चेंज नहीं होगा, यानी तो हमारे पास क्या आ जाएगा साइन ऑफ 45। अब साइन 45 की वैल्यू हमारे पास क्या है, वन बाय रूट टू। तो कोई भी अगर 360 से बड़ी वैल्यू आ जाए तो हमने उसे 360 से डिवाइड कर देना है और चेक करना है ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है, ठीक है। अब चलते हैं सेवन्थ क्वेश्चन पर। सेवन्थ क्वेश्चन है हमारे पास cosecant of negative one four one zero degree, negative one four one zero degree. अब नेगेटिव आ गया, अब हमने इंट्रोडक्शन पार्ट में पढ़ा था, ठीक है। अब देखो अगर 360 में कुछ भी ऐड होता है, ठीक है, कुछ भी ऐड होता है तो वो फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। अगर कोई सब्ट्रैक्ट होता है जीरो में से या कुछ भी, तो वो कौन से क्वाड्रेंट में है, फोर्थ क्वाड्रेंट में, ठीक है। यानी अगर जीरो में से कुछ सब्ट्रैक्ट होगा, जैसे हमारे पास क्या है sine of zero minus theta, यानी इसे हम क्या लिखेंगे साइन ऑफ नेगेटिव थीटा, तो ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा, फोर्थ क्वाड्रेंट में। तो फोर्थ में साइन नेगेटिव होता है तो इसे हम क्या लिख देते हैं, नेगेटिव साइन थीटा, ठीक है। फोर्थ क्वाड्रेंट में पॉजिटिव कौन कौन से होते हैं, सिर्फ एक कॉस थीटा पॉजिटिव होता है और एक सीकेंट थीटा पॉजिटिव होता है, बाकी तो नेगेटिव होते हैं। तो इसलिए यहाँ हमारे पास क्या है, कोसिकेंट ऑफ नेगेटिव 1410, तो कोसिकेंट हमारे पास फोर्थ क्वाड्रेंट में क्या है, नेगेटिव है, तो इसमें से नेगेटिव बाहर आ जाएगा, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा, cosecant of one four one zero degree. ठीक है, ये आपने ध्यान रखना है, अगर कहीं भी एंगल में नेगेटिव आ जाए तो उसमें सिर्फ दो ही पॉजिटिव होंगे, कॉस और सीकेंट, अदर में क्या हो जाएगा, नेगेटिव बाहर आ जाएगा। तो अब हमने क्या करना है, वन फोर वन जीरो को सॉल्व करना है। तो मैंने बोला था अगर थ्री सिक्सटी से ज़्यादा है तो उसे हमने क्या करना है, एंगल को थ्री सिक्सटी के साथ डिवाइड कर देना। ठीक है, अब देखो थ्री सिक्सटी को थ्री के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो ये क्या आ जाएगा हमारे पास, वन ज़ीरो एट ज़ीरो। अगर फोर के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारे पास क्या आ जाता है, वन फोर फोर ज़ीरो, यानी ये थर्टी डिग्री आगे चले जाता है। ठीक है, यानी हमारे पास क्या आ जाएगा यहाँ नेगेटिव थर्टी। ठीक है, जहाँ हम क्या कर सकते हैं, one four one zero three six के साथ थ्री के साथ मल्टीप्लाई, तो हमारे पास क्या आ जाएगा वन ज़ीरो एट ज़ीरो। टेन में से ज़ीरो गए ज़ीरो ना, टेन माइनस एट टू, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा थ्री ट्वेंटी। चाहे आप इसके साथ कर लो चाहे इसके साथ कर लो। ठीक है, हम पहले इसके साथ करके देखते हैं। नेगेटिव कोसिकेंट ऑफ, तो क्या लिखेंगे थ्री सिक्सटी इंटू फोर, तो ये हमारे पास क्या है नेगेटिव थर्टी करना पड़ेगा हमें, नेगेटिव थर्टी। अब थ्री सिक्सटी इंटू फोर तो हमारे पास कितने, यानी फर्स्ट सर्कल हो गया, ठीक है, सेकंड हो गया, थर्ड हो गया, फोर्थ। अब फोर्थ में से कुछ सब्ट्रैक्ट हो रहा है, ठीक है, यानी फ-, यहाँ आ गया चार बार सर्कल घूम के, फोर्थ में से कुछ सब्ट्रैक्ट हो रहा है, तो ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा, यानी थ्री सिक्सटी में से ये फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करेगा। फोर्थ में कोसिकेंट हमारे पास क्या होता है, नेगेटिव होता है। फोर्थ में हमारे पास क्या होता है, कोसिकेंट नेगेटिव, तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा कोसिकेंट ऑफ थर्टी डिग्री। अब नेगेटिव नेगेटिव क्या हो जाएंगे, कैंसिल हो जाएंगे, तो हमारे पास क्या आ गया कोसिकेंट ऑफ थर्टी डिग्री। अब कोसिकेंट थर्टी क्या होता है, साइन का रेसिप्रोकल साइन थर्टी वन बाय two होता है, तो कोसिकेंट थर्टी क्या होगा टू। तो ये हमारा क्या है, सेवंथ का आंसर क्या आ गया टू। इसी तरह चलते हैं एट्थ क्वेश्चन पर। एट्थ क्वेश्चन हमारे पास tan of nineteen pi by three. अब ये हमें रेडियन की फॉर्म में है तो हम कोशिश करेंगे रेडियन की फॉर्म में ही सॉल्व करें। तो देखो इसे ब्रेक कैसे करना है, देखो इसमें क्या है, डिवाइड में थ्री है तो थ्री लिख दिए। अब थ्री को सिक्स के साथ मल्टीप्लाई करो, सिक्स इंटू थ्री एटीन, तो यहाँ हम क्या लिख देंगे सिक्स पाई, और यहाँ सिक्स इंटू थ्री एटीन, तो इसमें क्या करेंगे ऐड वन, यानी एटीन प्लस वन क्या हो जाएगा नाइनटीन पाई, यानी नाइनटीन पाई बाय थ्री को हम ब्रेक करके कैसे लिख सकते हैं six pi plus pi by three. अब सिक्स पाई यहाँ तक क्या होगा टू पाई, यहाँ फोर पाई, यहाँ सिक्स पाई। अगर सिक्स पाई में कुछ ऐड हो रहा है, फिर ये कौन से क्वाड्रेंट में है, फर्स्ट क्वाड्रेंट में है। फर्स्ट में सभी क्या है पॉजिटिव है, तो हमारे पास क्या आ जाएगा tan of pi by three. अब टेन पाई बाय थ्री यानी टेन पाई बाय थ्री की वैल्यू क्या होती है रूट ऑफ थ्री। तो ये था हमारे पास एट्थ क्वेश्चन, इसका आंसर क्या आ गया हमारे पास root of three. Ninth question, नाइन्थ क्वेश्चन हमारे पास sine of negative eleven pi by three. अब फिर नेगेटिव आ गया। अभी हमने सेवन्थ क्वेश्चन में देखा था अगर साइन में नेगेटिव आ जाए तो नेगेटिव क्या होता है, बाहर लिख देते हैं क्योंकि फोर्थ क्वाड्रेंट में साइन क्या होता है, नेगेटिव होता है, तो इलेवन पाई बाय थ्री लिख देंगे। अब पाई की फॉर्म में है तो पाई की फॉर्म में ब्रेक करना है तो इसे हम क्या लिखेंगे, साइन ऑफ, पहले तो इधर थ्री लिख दो, थ्री थ्री दा नाइन या थ्री फोर दा ट्वेल्व पाई, ठीक है। अब देखो ये इलेवन पाई से ज्यादा आ गया तो यहाँ क्या आएगा नेगेटिव। अब ट्वेल्व पाई में से कोई सब्ट्रैक्ट करोगे तभी तो इलेवन पाई आएगा, तो यहाँ हम क्या लिख देंगे नेगेटिव पाई बाय थ्री, यानी यहाँ हम फोर पाई लिखेंगे, सॉरी थ्री इंटू फोर ट्वेल्व, ट्वेल्व पाई में से कोई सब्ट्रैक्ट करोगे तो यह हमारे पास क्या आ जाएगा pi, twelve pi minus pi is eleven pi, यानी इलेवन पाई बाई थ्री को हमने कैसे सॉल्व करना है, पहले तो जो डिनोमिनेटर है एज इट इज लिख दो। अब थ्री को वन के साथ मल्टीप्लाई किया थ्री, थ्री को टू के साथ किया सिक्स, थ्री को थ्री के साथ किया नाइन, अब थ्री को फोर के साथ किया ट्वेल्व, अब ट्वेल्व पाई बन गया, ट्वेल्व पाई में से कोई सब्ट्रैक्ट करना तभी तो इलेवन पाई आएगा, तो twelve pi minus pi by three. अब ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है, फिर फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करता है, फोर्थ में साइन क्या होता है नेगेटिव, तो इसे हम क्या लिख देंगे sine of pi by three. अब नेगेटिव नेगेटिव कैंसिल, तो हमारे पास क्या आ गया sine of pi by three. Sine pi by three की वैल्यू हमारे पास क्या होती है रूट ऑफ थ्री बाई टू। तो ये है हमारे पास नाइन्थ क्वेश्चन। तो चलते हैं टेंथ क्वेश्चन। टेंथ क्वेश्चन है हमारे पास cot of negative fifteen pi by four. तो फिर ये कौन से क्वाड्रेंट में है, फोर्थ क्वाड्रेंट में है। जब भी एंगल में नेगेटिव आ जाए तो वो कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है, फोर्थ क्वाड्रेंट में लाई करता है, ठीक है। तो इसे हम क्या लिखेंगे negative cot of fifteen pi by four. तो ये हमारे पास, अब इसको ब्रेक करना है तो हमने बोला पहले यहाँ क्या लिख दो फोर, ठीक है। तो फोर फोर द सिक्सटीन, अब सिक्सटीन फोर फोर द सिक्सटीन आ गया, तो इसमें क्या करेंगे नेगेटिव, तो सिक्सटीन पाई माइनस पाई क्या हो जाएगा फिफ्टीन पाई। तो नेगेटिव कॉट, ये कौन से क्वाड्रेंट में लाई करता है फोर पाई। अब देखो टू पाई फोर पाई, अब फोर पाई कौन से, फोर पाई में से कोई सब्ट्रैक्ट हो रहा है तो कौन से क्वाड्रेंट में लाई करेगा फोर्थ में, फोर्थ में कॉट हमारे पास क्या होता है नेगेटिव, तो ये क्या आ गया negative cot of pi by four, negative negative positive, तो ये हमारे पास क्या आ गया cot pi by four. Cot pi by four क्या होता है वन, तो ये हमारे कॉट पाई बाय फोर क्या होता है वन। तो हमारी थ्री पॉइंट टू एक्सरसाइज कंप्लीट होती है। Thanks for watching and subscribe the channel. Next video में हम थ्री पॉइंट थ्री स्टार्ट करेंगे। Thanks for watching.